हलो फ्रेंज वेलकॉम भैक टो माई चानिल आज हम बनाने चाहरे आलू और सिम्ळा मिव्च की मसालादार सबजी तो चलिए शूरू करते हैं इसे बनाने के लिए ज्यदा टाइम नहीं लगता है और इसको बनाने के लिए कि जोते कर लिया है कि हमें क्या चाहिए तो क्या चाहिए थे मिडियम साइज के आलो को मैंने इसे काट लिया है छोटे चोटे करके दो सिम्ला मिच को भी ऐसे ही काट लिया है एक मीडियम साइज की प्याज को मैंने भी काट लिया है इसे चोटे-चोटे करके और एक बड़े साइज की टमाटो को ऐसे चौप कर लिया है मसालो में हमें चाहिए एक चामच ज़ुदर क्लसुन का पेस्ट आधी चामच गरम ला, आधी चामच हल्दी पाउडर, आधी चामच लालमीच पाउडर, एक चामच धन्या पाउडर, आधी चामच जीरा, और स्वाधन सार नमग यहां पर मैं कुछ पीनट्स यूज़ कर रही हूँ, यानि मुपली, इसको मैंने थोड़ी दिर के लिए रोस्ट कर लिया था, और इसको इसे क्रस्ट बना लिया है, और दो चामच तेल लेंगे, तो चलिए नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं यहां पर मैंने एक मीडियम फ्लेम पेग प्यान गरम कर लिया था, प्यान में हम दो चामच तेल डालेंगे, तेल थोड़ा गरम हो जाए फिर हम उस में कटा हुआ आलू डालके उसको थोड़ी दिर के लिए फ्राइ करेंगे इसे 2-3 मिनित के लिए हम फ्राइ करेंगे, ज्यादा नहीं करेंगे, हलका से फ्राइ करेंगे यह हो गया है, अभी मैं इसको एक प्लेट पे निकाल लिया नेक्स्ट राम बच्ची हुई तेल में जीरा डालेंगे मिला गेते हैं उसे, फिर हम डालेंगे प्याज प्याज को 2-3 मिनित के लिए से फ्राइ करेंगे प्याज का कलर थोड़ा चेंच हो जाए, फिर हम उसे में डालेंगे यह अध्रकलोस्ट का पेस्ट और उसको यह से चलाते रहेंगे ताकि जो कच्चा स्मेल है, वो ना रहें अभी हम डालेंगे सिम्ला मिट और इसको अच्छे तरह से मिला देंगे और इसको 2-3 मिनिट के लिए हम फ्राइ करेंगे, इसे ज़्यादा फ्राइने करने बस थोड़ा सा हलका से फ्राइ करेंगे फिर हम डाल देंगे टोमाटो, कटा हुआ टोमाटो को यह से डाल के मिला देंगे इसको भी 2 मिनिट के लिए ऐसे चलाते रहेंगे ताकि टोमाटो जो है थोड़ा मेल्ट हो जाए टोमाटो हमारा मेल्ट हो गया है, थोड़ा सा और अभी हम डालेंगे यह फ्राइ करके रखा हुआ आलू और मिला देते हैं अब सारे सबचियों को एक साथ फिर हम डालेंगे यह मसाला हल्दी पाउडर, लालमीच पाउडर, गरम मसाला, धन्याप पाउडर उसके साथ में नमक भी डाल रहे हूँ और सारे मसाला को अच्छी तरह से मिला देंगे और इसको दो मिनिट के लिए कबर करके हम पकाएंगे बीच बीच में इसको चलाते रहे आलू हमारा थोड़ा सा पक गया है लेकिन इसको हम दो मिनिट के लिए और पकाएंगे अभी हम डाल देंगे क्रस करके रखा हुआ ये पीनट्स मियां पर दो चामच पीनट्स डाल रही हूँ और धन्या पता भी एक साथ डाल देंगे मिला देते हैं इसे और इसको दो मिनिट के लिए फिर से कबर कर लेंगे ये दिखिए ये हमारा रेडी हो गया है अब ये मैं ग्यास का फ्लेम आफ कर रही हूं और इसको एक सार्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं रेडी हो गया हमारा आलू और सिम्ला मिर्ट के मौसालादार सबजी आप इसे ट्राइ कीजिए और आपको कैसा लगा मुझे कॉमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू